अस्सलाम वालेकुम listeners, welcome back to my channel. आज आप सुनेंगे नॉवल ये ख्वाब तो Serab है by Farhat Ishtiyaq, last episode. और आज का एपिसोड बहुत अच्छा है। मुझे पूरा यकीन है कि आप इसको खूब इंजॉय करने वाले हैं। तो बग़ैर किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। घर पहुँची तो सितारा आंटी की गैर मौजूदगी पर अभी मैं मुतअज्जिब सी हो रही थी कि वो सीढ़ियों की तरफ़ जाता हुआ मुझसे बोला, मामा की कॉल आई थी मेरे पास। हमारे एक रिश्ते के मामू होते हैं, उनकी डेथ हो गई है, वो इमरजेंसी में वहाँ गई हैं। मुझसे कह रही थी कि माइला को यूनिवर्सिटी से लाते हुए बाहर कहीं से लंच करवा देना। अब मेरा तो इस वक्त कहीं लंच के लिए रुकने का मूड नहीं हो रहा था। तुम फ्रेश होकर आ जाओ, फिर दोनों मिलजुल कर लंच का बंदोबस्त करते हैं। मैं उसकी बात पर सर हिलाती अपने कमरे में चली गई थी। दस मिनट बाद में किचन में आई तो वो वहाँ पर पहले से मौजूद था। फ्रीज़र में मुंह डाले वो पता नहीं क्या निकालना चाह रहा था। मैं भी उसके पास ही आकर खड़ी हो गई थी। फ्रीज़र में शामी कबाब, पसंदे, कोफ्ते, समोसे, रोल वगैरह स्टोर करना मम्मा ने सितारा आंटी से ही सीखा था। फ्रीज़र में गोश्त, कीमा, मछली वगैरह सब कुछ मौजूद था, मगर जो चीज़ वो ढूंढ रहा था वो नज़र नहीं आ रही थी। इसे भी आज ही धोखा देना था। तभी मामा बाहर लंच करने पर इसरार कर रही थी। फ्रीज़र बंद करते हुए उसने मायूसी से कहा, इसे भी आज ही धोखा देना था। तभी मामा बाहर लंच करने पर इसरार कर रही थी। फ्रीज़र बंद करते हुए उसने मायूसी से कहा, अब क्या करें? उसने मेरी तरफ़ देखा। मैंने फ्रीज़र खोल कर देखा तो उसमें भी कुछ काबिल ज़िक्र रेडीमेड चीज़ नज़र नहीं आई। चलो ऑमलेट बना लेते हैं। उसने अंडों की तरफ़ देखते हुए चुटकी बजाई तो मैं थोड़ी परेशान सी हो गई। पढ़ने के अलावा मुझे दुनिया में कोई काम करना नहीं आता था और कुकिंग तो बिल्कुल भी नहीं। हालांकि मामा इस बात पर मुझे कितना बुरा भला कहा करती थी, शर्मिंदा करती थी कि छोटी बहन इतना अच्छा खाना पकाती है और बड़ी सिवाय चाय बनाने और बर्तन धोने के किसी काम को हाथ नहीं लगाती। मामा किचन में मसरूफ़ होती या रुशना कुछ काम कर रही होती तो मेरी हैसियत वहाँ पर हेल्पर की होती थी। अब सितारा आंटी जैसा शानदार किस्म का मैक्सिकन या इटालियन ऑमलेट मैं तो नहीं बना सकती थी और किसी लड़की के मौजूद होते हुए लड़का काम करे, ये भी बड़ी नामुनासिब सी बात थी। वो काम करता तो लामुहाला मुझे आगे बढ़कर अपनी खिदमात पेश करनी पड़ती। क्या हुआ, क्या सोचने लग गई? उसने मेरी तरफ बगौर देखा। चीज़ सैंडविच बना लेते हैं। घर में भी वक्त बेवक्त भूख लगने पर मैं चीज़ सैंडविच से ही लुत्फ़अंदोज़ हुआ करती थी। डबल रोटी पर चीज़ का स्लाइस रखा और सैंडविच मेकर में रख दिया। झटपट गर्मा गर्म खस्ता सैंडविच तैयार होता था। अब मैंने तो नाश्ते में चीनी वाला पराठा नहीं खाया था जो खाली खोली सैंडविच से मेरा गुजारा हो जाए। एक सेब और थोड़ा सा कॉर्नफ्लेक्स खाकर इस वक्त तो मुझे सख्त किस्म की भूख लग रही है। ख्वामखा मेरे पराठे खाने को नज़र लगा रहा था। वैसे पराठे खा खा कर भी तुम इतनी दुबली पतली हो। मेरा मुंह बनता देखकर वो हंसते हुए बोला, अरे वाह, क्या ज़बरदस्त आइडिया आया है।
एकदम चुटकी बजाते हुए उसने कुछ सोच कर कहा, फिर मुझसे मज़ीद कुछ कहे सुने बगैर वो किचन से निकल गया। दो मिनट बाद ही उसकी वापसी हो गई। मैं कुर्सी पर बैठी उसकी तरफ़ देख रही थी। वो फ्रिज, फ्रीज़र और कैबिनेट में से मुख्तलिफ़ चीज़ें निकाल रहा था। मैं उसकी हरकत सकनात मुलाहिज़ा कर रही थी। अभी वो सब चीज़ें इकट्ठी कर ही रहा था कि उनके घर काम करने वाला लड़का एक हाथ में थैली और दूसरे में गाड़ी की चाबी लिए किचन में घुसा। शाबाश, बहुत जल्दी ले आए तुम। उसके हाथ से वो दोनों चीज़ें लेते हुए औन ने उसे सराहा था। तंदूरी नान का उसे क्या करना था? मैं समझने की कोशिश कर रही थी। क्या करोगे इसका? मैं उठकर उसके पास आकर खड़ी हो गई। तुम ये चीज़ नान पर स्प्रेड करो। मशरूम का कैन ओपनर से खोलते हुए उसने मसरूफ़ अंदाज में कहा था। वो क्या करना चाह रहा था? मेरी समझ में आ गया था। चीज़, टमाटो सॉस, मशरूम, नमक और काली मिर्च का छिड़काव करके वो नान माइक्रोवेव में रखे जा चुके थे। मैंने उसकी पूरी पूरी मदद करवाई थी। मैं काउंटर पर फैला हुआ सामान समेट रही थी, जबकि वो माइक्रोवेव के सर पर खड़ा हमारे लंच के तैयार होने का इंतज़ार कर रहा था। तुम चाहो तो इसे देसी पिज़्ज़ा कह सकती हो, चाहो तो रेडीमेड पिज़्ज़ा, या जो नाम तुम्हें अच्छा लगे वो कह लो, मगर ये मेरी गारंटी है कि ये डिश तुम्हें पसंद बहुत आएगी। ओवन खोलकर ओवन खोलकर बकौल उसके देसी पिज़्ज़ा प्लेटों में मुंतकिल करते हुए उसने मुझे मुखातिब किया था। मैं उस भाप उड़ाते गर्मा गर्म लंच से पूरा पूरा इंसाफ करने लगी थी। वाकई ये बहुत मज़े का है। निवाला मुँह में डालते हुए मैंने तारीफ़ की, लेकिन ये आइडिया तुम्हारे पास कहाँ से आया? ये कहकशा आप ही की ईजाद है, उन्होंने ही मुझे भी सिखाया था। वो उठकर फ्रिज में से पेप्सी के दो कैन भी निकाल लाया। वैसे पिज़्ज़ा बेक करना कितना सरदर्दी का काम है। मामा या रुशना जिस दिन पिज़्ज़ा बेक करती हैं, कितने घंटे उनकी किचन में गुजर जाते हैं। असल मसला ही इसकी रोटी बनाना है। पेप्सी का सिप लेते हुए मैंने अपने ख्यालात का इजहार किया तो वो पूछ बैठा, तुम खाना नहीं पकाती? नहीं, मुझे कुकिंग नहीं आती। जो थोड़ी बहुत चीज़ें मैं बना लेती हूँ वो ऐसी हैं जो शायद तुम भी बना लेते होगे। मैंने बग़ैर शर्मिंदा हुए बड़ी ढिटाई से एतराफ़ किया। बेचारा तुम्हारा मियाँ, उस बेचारे की तो सारी तनख्वाह होटलिंग में खर्च हो जाया करेगी। वो मजाक उड़ाने वाले अंदाज में बोला, होटलिंग क्यों? हम कोई कुक रख लेंगे। अब अगर वो ये समझ रहा था कि मियाँ के ज़िक्र पर मैं शर्मा जाऊँगी तो ये उसकी भूल थी। उसने मुस्कुराते हुए मेरी तरफ़ देखा, ऐसे जैसे मेरा जवाब उसने बहुत एंजॉय किया हो। लेकिन कुक भी तो मुफ़्त खिदमात अंजाम नहीं देगा। बात तो वही होगी, एक इजाफी बोझ तो पड़ गया ना उस मजलूम की जेब पर। वो बड़ी शरीर निगाहों से मेरी तरफ़ देख रहा था। तुम क्यों इस गम में हलकान हो रहे हो? बेफिक्र रहो, मैं किसी कंगले से शादी नहीं करूँगी। उसकी आमदनी इतनी होगी कि मेरे तमाम नखरे बखुशी उठा सके। मैंने उसी खुद एतमादी से उसकी शोखी से भरपूर मुस्कुराहट नज़रअंदाज करते हुए कहा। वो कहकहा लगाकर हंस पड़ा। तुम घर पर अकेली रह लोगी? कुछ देर बाद उसने संजीदगी से पूछा तो मैंने सर हाँ में हिला दिया।
वैसे मामा भी थोड़ी देर में आ जाएंगी। अपनी प्लेट सिंक में रखते हुए उसने मुझे तसल्ली देने की कोशिश की। पता नहीं रोज़ाना इतनी पाबंदी से वो कहाँ मटर गश्त करने जाता था। उसके जाने के बाद दस बारह फ़ोन कॉल्स आई थी और सब की सब उसके लिए थी और जिनमें से छः कॉल्स लड़कियों की थी। उसके लिए लड़कियों के फ़ोन करने पर मुझे कोई हैरत नहीं हुई। असर के वक्त सितारा आंटी की वापसी हो गई तो मेरी बोरियत का भी ख़ात्मा हो गया। बड़े पापा ऑफिस से आ गए तो शाम की चाय मैंने ही बनाई और हम लोगों ने लॉन में बैठकर बातें करते हुए चाय पी। एक बात तो मुझे माननी ही पड़ी थी और वो ये कि यहाँ रहने के नाम पर मैं जितनी बेजार हुई थी, अब उतना ही मज़ा आ रहा था। ऑन समेत वहाँ सबका रवैया बहुत दोस्ताना और अपनायत लिए हुए था। मुझे एतराफ़ करना पड़ा कि इतना घर जैसा माहौल तो मुझे खाला के घर भी नहीं मिलता। उनकी लंबी चौड़ी ससुराल, वहाँ हर वक्त मेले का समा रहता था। वहाँ पढ़ाई करना बड़ा मुश्किल काम था, जबकि यहाँ बहुत सुकून और हमारे ही घर की तरह का माहौल था। रात के खाने के बाद मामा का फ़ोन भी आ गया था। रुशना ने मेहंदी और शादी के दिन का अहवाल ख़ास तौर पर मेरा दिल लगाने के लिए सुनाया था। फ़ोन से फ़ारिग होकर मैं मैं दो ढाई घंटे स्टडी करके सो जाने का प्रोग्राम बनाती, किताबें वगैरह खोलकर बैठ गई। अगला पेपर दो दिन बाद होना था। दो दिन का गैप सब कुछ दोहराने के लिए काफ़ी था। सुबह मेरी आँख देर से खुली थी। हल्का फुल्का नाश्ता करके मैं दोबारा कमरा नशीन हो गई। फिर लंच करने के लिए मैं आंटी के बुलाने पर ही कमरे से निकली। हम दोनों ने खाना शुरू किया ही था जब ऑन भी घर आ गया। सितारा आंटी उसके आ जाने पर बड़ी हैरान नज़र आ रही थी। बस घर पर लंच करने और थोड़ी देर आराम करने का मूड हो रहा था। आज ऑफिस थोड़ा ठहर कर जाऊंगा। मैंने ऑफिस के जिक्र पर ताज्जुब से उसकी तरफ देखा। पता नहीं तुम्हें ज़रूरत क्या है बिला वजह ख्वार होने की। पहले पढ़ाई मुकम्मल हो जाती, जॉब वॉब फिर उसके बाद होती रहती। सितारा आंटी ने उसकी मसरूफियत का जिक्र बड़ी नापसंदीदगी से किया था। तुमने जॉब कर ली है ऑन? मैंने बेसाख्तगी में पूछा। उसके गर्दन हिलाने पर सितारा आंटी नाराज़गी से बोली, मैंने कितना मना किया था, मगर यहाँ मेरी सुनता ही कौन है। बेटा खपती है तो अब्बा महा खपती। मेरे मना करने पर उल्टा नाराज़ हो रहे थे कि बेटे के कैरियर में रुकावटें खड़ी कर रही हूँ। वो उनकी नाराज़ शक्ल देखकर मुस्कुराए जा रहा था। असल में मेरे एक प्रोफेसर हैं, उनकी अपनी कंपनी है। उन्होंने मुझे अपने साथ काम करने की ऑफ़र की थी। मैं इनकार क्यों करता? इसमें मेरा ही तो फ़ायदा है। दौरान तालीम ही अगर आपको अपनी फील्ड से मुतालिक मालूमात हासिल हो रही है तो इसमें हर्ज ही क्या है। यकीन करो, इन छः माह में मैंने जो कुछ सीखा है वो गुज़श्ता चार सालों में मैं नहीं सीख पाया था। अच्छा, तो तुम शाम में वहाँ बिज़ी होते हो? मेरे पूछने पर वो सर हिलाकर बोला, जितनी भी कंसल्टिंग फर्म्स हैं उनमें असल काम होता ही शाम में है। क्लाइंट्स वगैरह शाम में ही आते हैं। क्लाइंट्स वगैरह से फारिग होकर मैं वहाँ चला जाता हूँ। दिखाऊंगा मैं तुम्हें अपने नए प्रोजेक्ट की डिज़ाइनिंग। हमारा क्लाइंट मरी में फाइव स्टार होटल बनाना चाहता है। उसका पचास फ़ीसद काम समझो मैंने ही किया है। वो अपने प्रोफेशन के हवाले से जवाब देता हुआ अपनी तारीफ़ खुद ही करनी शुरू हो गया था। फिर तुम्हारी बाकी एक्टिविटीज़ का तो बहुत हर्ज होता होगा, स्पोर्ट्स, मॉडलिंग, सिंगिंग वगैरह। मैंने इस तरह कहा जैसे उसकी इन तमाम हॉबीज़ की मैं बहुत बड़ी मदा हूँ।
नहीं, किसी चीज़ का कोई हर्ज नहीं होता। मैं एक ही वक्त में बहुत से काम कर सकता हूँ, और वो भी महारत के साथ। मॉडलिंग को तो इन दिनों मैंने खुद ही खैर आबाद कहा हुआ है, और सिंगिंग की जहाँ तक बात है तो अगले साल तक हमारा दूसरा एल्बम रिलीज़ हो जाएगा। अब जल्दी जल्दी एल्बम्स रिलीज़ हों तो उसकी इतनी कोई ख़ास वैल्यू नहीं बनती। ज़रा सा अपने फैंस को इंतज़ार करवाओ, फिर मार्केट वैल्यू और बढ़ जाती है। बड़ा बेशरम बंदा था ये ऑन हाशिम अली भी। मेरे तंजिया अंदाज का नोटिस लिए बगैर वो अपने बेसुरे गानों पर मुश्तमिल नए एल्बम और चंद पागल और बेवकूफ़ लड़कियों, जो उसके गानों की नहीं बल्कि उसकी पर्सनालिटी की दीवानी थी, अपने फ़ैन करार देते हुए इस तरह जवाब दे रहा था, जैसे मैंने मेहदी हसन से ये सवाल पूछ लिया था। लंच के बाद मैं फिर से पढ़ने बैठ गई थी। सितारा आंटी और ऑन भी अपने बेडरूम्स में चले गए थे। वो सारा दिन मैंने पढ़ते हुए गुजारा। सारा दिन पढ़ते पढ़ते तुम बेजार नहीं हुई? रात में ऑन मेरे कमरे में आ गया था। मैंने नोट्स एक तरफ़ रख कर नफ़ी में सर हिलाया तो वो समझाने वाले अंदाज में कहने लगा, पागल हो जाओगी इतना पढ़कर। अब जो तुम पढ़ रही हो तो पल्ले कुछ नहीं पढ़ रहा होगा। दिमाग फ्रेश हो तो ही सही काम करता है। कमरे से बाहर निकलो, ज़रा खुली फ़ज़ा में सांस लो, खुद को रिलैक्स करो। मैं उसकी बात खामोशी से सुन रही थी। चलो एक चक्कर बाहर का लगा कर आते हैं। मैं उसकी पेशकश पर हैरान। सारा दिन बाहर फिर कर भी इसमें मज़ीद फिरने का स्टैमिना मौजूद था। उसने दोबारा इसरार किया तो मैं उठकर उसके साथ बाहर आ गई। सितारा आंटी और बड़े पापा लाउंज में बैठे टीवी देख रहे थे। उनसे पंद्रह बीस मिनट में वापस आ जाने का कहते हम दोनों सड़क पर निकल आए थे। कैसा लग रहा है बाहर आकर? वॉक करते हुए उसने मेरी तरफ़ देखते हुए पूछा। अच्छा तो लग रहा है। वैसे मैं पढ़ते हुए बेजार बिल्कुल नहीं हो रही थी। मैंने उसकी गलत फहमी दूर करने की कोशिश की। फिर तो तुम्हारी हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी। मुझे तो तुम्हारी हालत देखकर रहम आ रहा था। कैसा घुटा हुआ माहौल लग रहा था कमरे का। चारों तरफ़ किताबें, नोट्स, फाइलें। उफ, मैं तो इस तरह कभी भी नहीं पढ़ सकता। उसने बाकायदा कान पकड़कर तौबा की। मुझे तुम्हारे तरीक़ेकार से इख्तलाफ है। पढ़ाई को इस तरह बोझ बनाकर नहीं बल्कि इंजॉय करके करना चाहिए। उसे अपनी तरफ़ बगौर देखता पाकर मैं थोड़ी नर्वस हो गई थी। कहीं से मेरी सोच के बारे में इल्म ना हो जाए। बेचारे को अपने बारे में जो जो खुश फहमियाँ लाहक हैं, सब धरी की धरी रह जाएँगी। उसके ख्याल से तो वो दुनिया का सबसे हैंडसम और ज़हीन लड़का था, जिस पर ज़माने भर की हर लड़की दिलो जान से फिदा होने को तैयार बैठी थी। पंद्रह बीस मिनट तक आसपास की गलियों में वॉक करते हम वापस घर आ गए थे। वापसी में उसने अपने और मेरे लिए आइसक्रीम खरीदी थी। मैं उसकी इनायतों का सबब समझने से कासिर थी। क्या वो दूसरी लड़कियों की तरह मेरे साथ भी फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहा था? या फिर सिर्फ़ कज़न और अपने घर में मेहमान होने की हैसियत से इतना टाइम दे रहा था? मेरी समझ में नहीं आया। मैं घर वापस आ गई थी। सितारा आंटी और बड़े पापा खुद मुझे घर छोड़ने आए थे। रास्ते में गाड़ी तारिक रोड पर रुकवा कर उन्होंने मुझे मेरे बहुत मना करने के बावजूद दो सूट दिलवाए थे। मामा जेठानी की बहुत शुक्रगुजार थी, जिन्होंने उनकी बेटी का इतनी अच्छी तरह से ख्याल रखा था।
मैं इम्तहानों से फ़रागत के बाद छुट्टियों के मज़े ले रही थी। रिज़ल्ट आ जाने के बाद मेरा एम फिल में एडमिशन लेने का प्रोग्राम था। रुशना के लिए हमारे मामू के लायक फ़ायक बेटे का रिश्ता आया तो ख़ानदान का देखा भाला लड़का, जो बहुत सी खूबियों का मुकर्रा भी था, मामा पापा को इकरार करते ही बनी। गो कि मामा को छोटी बेटी का रिश्ता पहले तय हो जाने पर काफ़ी फ़िक्र लाहक हो गई थी। उस रात बड़े पापा सितारा आंटी और ऑन हमारे घर आए थे। वो दोनों तो अक्सर आते ही थे, मगर ऑन इस तरह पहली मर्तबा आया था। शायद रुशना से दोस्ती होने की वजह से वो भी मुबारकबाद देने आ गया था। मैं, रुशना और अरीज ऑन से बातें कर रहे थे, जबकि मामा पापा की सितारा आंटी और बड़े पापा से गुफ्तगू हो रही थी। क्या हो रहा है आजकल? उससे मुझसे पूछा तो मैं बेफिक्री से बोली, आराम हो रहा है, मज़े कर रही हूँ। ये तो बहुत ही अच्छा काम कर रही हो। वैसे भी जिस तरह तुम पढ़ती हो, उसके बाद लंबा आराम ज़रूरी हो जाता है। वो बड़ी संजीदगी से बोला था। और तुम्हारा फाइव स्टार होटल कहाँ तक पहुँचा? मैंने सवाल किया तो वो उसी संजीदगी से बोला, वो प्रोजेक्ट भी तकरीबन मुकम्मल ही हो गया है। ज़्यादा मसरूफ़ तो मैं अपने थीसिस में हूँ। उसका फाइनल ईयर शुरू हो चुका था। रुशना उससे थीसिस के हवाले से मुख्तलिफ़ बातें पूछ रही थी, जब अचानक ही मामा की आवाज़ मेरे कानों में पड़ी थी। हम लोग फ्लोर कुशन्स पर बैठे थे और वो लोग दूर दूर सोफों पर बैठे हुए थे। मैं माइला से पहले रुशना का रिश्ता तय करने के हक में नहीं थी, मगर अब उन्होंने ही रिश्ता रुशना के लिए दिया तो मैं अपने मुंह से माइला का नाम कैसे ले सकती थी? फिर भी मैंने भाईजान से साफ कह दिया है, जब तक माइला की शादी नहीं हो जाती मैं रुशना के बारे में सोचूंगी भी नहीं। मुझे मामा की इस बात पर सख्त गुस्सा आया था। मेरे बराबर ही में ऑन भी तो बैठा हुआ था और जाहिर है उसने अपने कान बंद तो नहीं कर रखे होंगे। क्या सोच रहा होगा वो कि मैं इतनी गई गुजरी हूँ, मुझे कोई पूछ भी नहीं रहा। जहाँ तक मेरी पसंद का सवाल था तो शोएब एक कज़न और अब बहनोई होने के नाते तो मुझे अच्छा लगा था, मगर अगर वहाँ से मेरे लिए रिश्ता आता तो मैं उसे कभी भी पसंद ना करती। वो रुशना से सिर्फ ढाई साल बड़ा था और मुझसे तो सिर्फ डेढ़ साल बड़ा था। हालांकि वो एम बी ए कर चुका था, उसे भी जॉब फ़ौरन मिल गई थी, मगर वो मेरे मयार पर पूरा नहीं उतरता था। मगर अब मैं ये बात किसी से कह तो नहीं सकती थी, मगर ममा पर बहरहाल मुझे बहुत गुस्सा आया था। तुम्हें माइला की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, सितारा आंटी ने एक नज़र मुझ पर डालकर मम्मा से कहा तो मैं चौंक कर उनकी तरफ देखने लगी। उनके और बड़े पापा के चेहरे पर मौजूद मुस्कुराहट मुझे उलझन में मुब्तला कर गई थी। मैंने ऑन की तरफ देखा तो वो इस तमाम गुफ्तगू से यकसर लाताल्लुक रुशना और अरीज के साथ ही लगा हुआ था, मगर अब मेरा ध्यान उन लोगों की बातों की तरफ से हट ही नहीं रहा था। वो लोग जाने के लिए खड़े हुए तो हम सब उन्हें गेट तक खुदा हाफिज़ कहने आए थे। गाड़ी में बैठने से पहले उन्होंने मामा के पास खड़े होकर सरगोशी में कुछ बात की थी, जिसके जवाब में मामा मुस्कुरा दी थी। बात मैं सुन नहीं पाई थी, मगर मेरा तजस्सुस के मारे बुरा हाल था। उन लोगों के जाते ही मैंने मामा से पूछा कि सितारा आंटी आपसे क्या बात कर रही थी, तो उन्होंने टालने वाले अंदाज में तुम्हारे मतलब की बात नहीं है कह दिया था। मामा के इस जवाब पर मेरा मूड ख़राब हो गया था, मगर मैं ये नहीं जानती थी कि आने वाले दिनों में ये ख़राब मूड मुस्तकिल मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनने वाला था।
पहली मर्तबा मामा के मुँह से ये बात सुनकर कि ऑन का प्रपोज़ल मेरे लिए आया है, मुझे कितना शदीद गुस्सा आया था, मैं अंदाज़ा नहीं कर पाई थी। फिर अपना गुस्सा मैंने ये सोचकर ज़ब्त कर लिया था कि जब मामा को उन्हें इनकार करना ही है तो मैं बिला वजह अपना फ़ोन क्यों जलाऊं? ज़ाहिर है मामा उन्हें इनकार कर देंगी। जिन लोगों ने उन्हें कभी सुकून से नहीं रहने दिया, वो उनकी बेटी को कब खुश रख सकेंगे? जब वो जेठानी के रूप में इतनी ख़तरनाक थी तो फिर सास बनकर तो जो सितम अपनी बहू पर ना ढाती, कम था। मगर जब मामा ने सरसरी से अंदाज में इस रिश्ते के बारे में मेरी राय जानना चाहिए, यूँ जैसे कोई रस्म पूरी कर रही हूँ, वरना फैसला तो वो पहले ही कर चुकी थी। मैं सदमे और रंज से चीख उठी थी। मामा और रुशना के सामने चीख चीख कर इस रिश्ते से इनकार करते हुए मेरे पास उन लोगों की मुखालफत में कहने के लिए बहुत कुछ था। सितारा आंटी के मजालिम, उनकी मक्कारियाँ, और उनके मुआशके और तमाम गर्लफ्रेंड्स, मगर मेरे हर एतराज़ का उन दोनों के पास जवाब तैयार था। सितारा भाभी अब बदल चुकी हैं। कई बार उन्होंने मुझसे अपने पिछले सलूक की माफ़ी मांगी है। लड़कियाँ खुद उसके पीछे आती हैं, वो किसी के पीछे नहीं पड़ा। मेरा इससे तुमसे ज़्यादा वास्ता पड़ा है। रोज़ाना उससे मिलती हूँ, सिवाय हाय हेलो के उसकी बतौर ख़ास किसी से भी ज़्यादा दोस्ती नहीं है। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे साथ इस तरह हो सकता है। मेरी ज़िंदगी का फ़ैसला हो रहा था और मेरे अलावा इस फैसले में बाकी हर कोई शरीक था। मेरा दिल फूट फूट कर रोने को चाह रहा था। क्या क्या ख्वाब देखा करती थी मैं अपनी आने वाली ज़िंदगी के बारे में, और उन ख्वाबों की ताबीर कितनी बदसूरत निकली थी। क्या मेरे लिए वो ऑन हाशिम ही रह गया था? कोई एक बात भी तो उसमें ऐसी नहीं थी जो मुझे उसके हक में हमवार कर सकती। ऐसे ही मैं मामा को बोझ लगने लगी थी तो ऑन से कहीं बेहतर रिश्ता मेरा पिछले दिनों आया था, जिसे मामा ने फ़ौरन ही मना कर दिया। वो लड़का है, कम अज कम भी पैंतीस साल से कम उम्र नहीं होगी उसकी। अब मैं मामा को कैसे समझाती कि जो बात आपको ख़राबी नज़र आ रही है वो ही मुझे खूबी महसूस हो रही है। हालांकि वो अच्छा खासा खुश शक्ल बंदा था, आर्मी में डॉक्टर, मगर मामा को उसकी एज ज़्यादा लगी थी और मेरे लिए दुरुस्त बंदा वो मेरा हम उम्र क़तअन गैर संजीदा और लाउबाली सा ऑन था। मामा और मुझ में नज़रियाती इख्तलाफात था और मैं उन्हें कायल नहीं कर पा रही थी, बल्कि ये कहना दुरुस्त होगा कि वो कायल होना ही नहीं चाहती थी। मेरा इनकार उनके नज़दीक एक बचकाना और अहमकाना हरकत थी। आखिरी हथियार रोना था, उस पर भी मामा का दिल मोम नहीं हुआ था। वक्त के साथ जब तुम्हें अकल आएगी तो पता चलेगा कि ऑन तुम्हारे लिए बेहतरीन इंतखाब है। उसकी आदतें अच्छी हैं, हम लोगों का देखा भाला है। और सबसे बड़ी बात मैं तुम्हें बताऊं कि इस रिश्ते में सितारा भाभी और हाशिम भाई के साथ ऑन की भी मर्ज़ी शामिल है। सितारा भाभी ने मुझे खुद बताया है कि ऑन ने उनके और हाशिम भाई के पूछने पर कि वो किस लड़की से शादी करना चाहता है तुम्हारा नाम लिया था। क्या अब भी तुम इनकार करोगी? कितनी कदर होगी तुम्हारी वहाँ, सास ससुर शौहर सबकी पसंदीदा बनकर रहोगी तुम वहाँ पर।
मामा तो मुझे उसके साथ रुखसत कर देने में ही देर ना करती, मगर वो दो साल से पहले शादी नहीं करना चाहता था। फाइनल ईयर मुकम्मल हो जाने के बाद उसका मास्टर्स करने के लिए अमेरिका जाने का इरादा था। निकाह वाले दिन के लिए मेरा बेहतरीन जोड़ा और बेशकीमत ज्वेलरी आई थी। ममा और रुशना उस ऑफ़ वाइट घाघरे के खूब कसीदे पढ़ रही थी। जब निकाह पर इतना बेहतरीन ड्रेस आया है तो रुखसती पर तो सिता तो रुखसती पर तो सितारा आंटी पता नहीं क्या ज़बरदस्त चीज़ लाएँगी। कितना ज़बरदस्त काम बना हुआ है, बिल्कुल नाजुक सा। रोशना दुपट्टे का तफसीली मुआयना करते हुए कसीदे पढ़ रही थी तो मामा ज्वेलरी की खूबियाँ गिनवा रही थी। ये सारी ज़िंदगी का मामला था और ज़िंदगी कपड़ों और ज्वेलरी के सहारे नहीं गुजर सकती। मैं लॉलीपॉप के तौर पर मिलने वाली इस ड्रेस और ज्वेलरी से खुश होने वालों में से नहीं थी। निकाह वाले दिन मैं सबको बहुत हसीन और बिल्कुल पतली हुई लग रही थी। रुशना के बरअक्स मुझे ज्वेलरी और मेकअप से उलझन होती थी, इसीलिए मैं अक्सर सादे से होलिये में ही रहा करती थी। आईने में नज़र आते अपने अक्स को देखकर मेरा दिल दहाड़े मार मार कर रोने को चाह रहा था। ये सब तैयारियाँ किसके लिए थी? वो जिसे मैं गवैया कहा करती थी, जिसे मैंने कभी भी गैर मामूली अहमियत नहीं दी थी, जो मेरे आइडियल से बिल्कुल भी मुमासलत नहीं रखता था। आह, मेरा आइडियल। मेरे मुँह से एक सर्द आह निकली थी। निकाह के वक्त सब लड़कियाँ रोती हैं, वो भी जिनका शादी ही ख्वाब होती है, मगर मेरा रोना इन सबसे मुख्तलिफ़ था। अगर मेरा होने वाला शौहर मेरी पसंद के मुताबिक होता तो शायद मैं रस्म दुनिया निभाने के लिए भी ना रोती। निकाह नामे पर दस्तखत करते हुए मेरे रोने को सब एक मशरकी लड़की का माँ बाप और बहन भाई से जुदा होने वाला रोना समझ रहे थे। तस्वीरें, मूवी, लोगों के दिलचस्प तबसरे, मैं किसी भी चीज़ पर तवज्जो नहीं दे पा रही थी। ऑन थोड़ी देर ही मुश्किल से सुकून से बैठा होगा। बस अब बंद कर मुझसे नहीं बैठा जा रहा। वैसे भी इतनी तस्वीरें काफ़ी हैं। वो सितारा आंटी के टोकने और कहकशा आपी के मना करने के बावजूद मेरे बराबर से उठ गया था। स्टेज से उतरकर अब वो सब cousins वगैरह के साथ हल्ला गुल्ला करने और बातें करने में मशगूल हो गया था। अगर कोई ऐसा मेहमान वहाँ आता जिसने उसे पहले से देख ना रखा होता तो वह हैरत से पूछता कि इन सब में से दूल्हा कौन है। रस्मी तौर पर जो एक हार उसके गले में डाल दिया गया था, उसने वो भी फ़ौरन ही उतार दिया था। उसकी ड्रेसिंग, उसका स्टाइल और मनचला अंदाज, कोई भी ये बात ज़ाहिर नहीं कर रहे थे कि वो दूल्हा है। निकाह के एक डेढ़ हफ़्ते बाद बड़े पापा ने अपने घर पर डिनर रखा था, जिसमें हम लोगों को फुप्पो की फैमिली और कहकशा आपी की ससुराल को इनवाइट किया गया था। मेरा वहाँ जाने का कोई इरादा नहीं था, मगर सितारा आंटी ने फ़ोन करके मामा को ख़ास तौर पर ताकीद की थी, मेरी बहू को ज़रूर लाना। निकाह के बाद से उन्हें मुझ पर मज़ीद प्यार आना शुरू हो गया था। मामा से फ़ोन पर बात होती तो मुझसे बात करना भी लाजमी होता। अब ये नहीं था कि मैं अपनी मर्ज़ी से जो दिल चाहे पहनूं और मुंह उठाकर वहाँ चली जाऊँ। अब वहाँ इस तरह तैयार होकर जाना था जो उनकी बहू के शायान शान हो। मेरे पहनने के लिए कपड़े मामा ने मुंतखब किए थे और मेकअप सर पर सवार होकर रुशना ने करवाया था। हम लोग वहाँ पहुँचे तो सब लोग लाउंज में ही बैठे हुए थे।
औन अयाज भाई से बातें कर रहा था। उसके जुड़वा भांजे यासिर और मुदस्सिर उसके कंधे पर लटके हुए थे। सभी हम लोगों को वेलकम करने के लिए खड़े हुए थे। मगर सितारा आंटी ने जिस तरह सबसे पहले आगे बढ़ मुझे खूब लिपटा कर प्यार किया था, मैं खामोशी से सर झुकाकर बैठ गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे सब लोग मुझे ही देख रहे थे। यासिर मुदस्सिर अपने मामू जान को छोड़कर मेरे पास आकर बैठ गए थे। माइला बच्चों से एकदम मैं मामी बन चुकी थी। डिनर का सारा एहत डिनर का सारा एहतमाम सितारा आंटी ने खुद किया था। वो बड़े आराम से चालीस पचास अफराद की दावत का खाना पका लिया करती थी। उनका सुघड़ापा और सलीका तो अजहर मन अल शम्स था। तभी अचानक मामा को तशवीश लाहक हुई थी। माइला को तो कुकिंग बिल्कुल भी नहीं आती। मेरी समझ में नहीं आता कि क्या करूँ मैं इसका। कितना भी चाहती हूँ कि ये खाना पकाना सीख ले, मगर इसे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं। खाना खाते हुए मामा ने अपने बराबर बैठी सितारा आंटी से बड़ी शर्मिंदगी से कहा था, इस उम्र में सब लड़कियाँ ऐसी ही होती हैं, तुम फिक्र मत करो, मैं इसे सब सिखा दूंगी। हाँ, जब वो ये प्यार मोहब्बत की कैंसली उतारेंगी और अपना ख़तरनाक किस्म का सास पना ज़ाहिर करेंगी तो मेरे अच्छे भी खाना पकाना सीख जाएंगे। दादी अम्मा तो शायद फिर भी कुछ रहम दिल रही होंगी। फिर पापा मामा से शदीद मोहब्बत करते थे। उन्होंने जब ये देखा कि उनके घर वाले उनकी बीवी को उसका जायज़ मुकाम नहीं दे रहे तो बीवी बच्चों को लेकर अलग हो गए थे। मामा को तो एक मेच्योर, ज़िम्मेदार और मोहब्बत करने वाला शौहर मिला था, और मैं, मेरा शौहर घर से बाहर मुख्तलिफ़ लड़कियों के साथ अफेयर चलाने में मसरूफ़ होगा, रातों को देर से घर आया करेगा, जिन दिनों अपने एल्बम्स में मसरूफ़ होगा तो शायद घर ही ना आया करे, और मैं घर पर जालिम सास के हत्थे चढ़ी रहूँगी, उनके तंजिया जुमले सुनूंगी, दिल दुखाने वाली बातें होंगी और मैं खामोशी से सबको सुना करूँगी, इसलिए कि मेरा तो खूंटा ही बहुत कमज़ोर है। औन बतौर ख़ास मेरी तरफ मुतवज्जा नहीं था। वो सबके साथ हंसी मजाक और शोर शराबे में मसरूफ़ था। डिनर के बाद सबके पुरजोर इसरार पर उसने अपने दो तीन बेसुरे गाने गिटार पर सुनाए थे। मैं बेजारी से बैठी हुई थी। गाते वक्त उसने कई मर्तबा मेरी तरफ देखा था। घर आकर रुशना ने यह बात मुझे इस तरह बताई जैसे उसके देख लेने से मेरी कितनी इज्जत बढ़ गई थी। औन तुम्हें बड़े गौर से देख रहा था, शुक्र है तुम सही होलिये में गई थी। ज्वेलरी उतारते हुए वो मुझसे मुखातिब थी। आते वक्त मैंने उसे इस बात पर छेड़ा तो पता है क्या कहने लगा? वो सस्पेंस पैदा करते हुए बोली, मगर जब मैंने इस बारे में कुछ भी नहीं पूछा तो वो खुद ही बताने लगी। कहने लगा, अपनी ही बीवी को देख रहा हूँ, किसी पराई लड़की पर तो नज़र नहीं डाली मैंने। वो इस बात को अभी तक इंजॉय कर रही थी। मैंने उसे ये भी बता दिया कि तुम्हें इसकी लड़कियों के साथ दोस्तियाँ बिल्कुल पसंद नहीं। वो इस तरह बोली थी जैसे कोई बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दे आई हो और अब मुझसे इसकी दाद हासिल करना चाह रही हो। मुझे जितना भी गुस्सा आ रहा हो, मगर रुशना से कुछ भी कहना सुनना बेकार था।
मेरा रिज़ल्ट निकाह से भी पहले निकल चुका था। अपने एजाज़ी नंबरों से पास हो जाने पर मैं ढंग से खुशी भी ना मना पाई थी। रिज़ल्ट के दो दिन बाद वो मनहूस दिन आ गया था, जब मुझे उसके साथ मंसूब कर दिया गया था। अब तो निकाह को हुए भी तीन चार माह हो चुके थे। मेरा आगे पढ़ने का बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा था। अजीब सी बेजारी और कोफ्त ने मुझे अपनी लपेट में लिया हुआ था। मामा के इसरार पर मैंने तुनक मिजाजी से मेरा मूड नहीं है कह दिया था। मैं मामा के साथ किचन में मसरूफ़ थी। वो आजकल दिलो जान से मेरी ट्रेनिंग करने में मसरूफ़ थी। खीर खाना कितना आसान है और पकाना मेरे खुदा, कितनी बड़ी सरदर्दी है। मामा सालन में अदरक वगैरह काट कर डालने में मसरूफ़ थी। साथ साथ मुझे भी खीर से मुतालिक मुख्तलिफ़ हिदायत दे रही थी। बेटा, फ़ोन है तुम्हारा। पापा की आमद मुझे उस वक्त बड़ी अच्छी लगी थी। किसका फ़ोन है? आप मना कर देते, माइला बाद में कॉल कर लेती। मामा का मुंह बन गया था। ऑन का फ़ोन है। पापा मामा के खुफकी भरे अंदाज पर मुस्कुरा दिए थे। किस डिश की शामत आई हुई है? मेरे सलाम का जवाब देते उसने हंसते हुए पूछा। ऐसे ही मामा की हेल्प करवा रही थी। मैंने सरसरी सा अंदाज अख्तियार किया। उसके फ़ोन करने पर मुझे काफ़ी हैरत हो रही थी और मैं मुसलसल इसकी वजह सोचने में मसरूफ़ थी। इतने सारे दिनों में ये उसकी पहली बराह रास्त गुफ्तगू थी। यार, अब कुछ पकाना सीख ही लो। एक तो ये कि मैं कोई बहुत बड़ा लैंडलॉर्ड नहीं हूँ। अब अगर तुम्हारी किस्मत में कोई कंगाल नहीं था तो कोई डेविक भी नहीं। दूसरे ये कि मामा को नौकरों के हाथों का पका खाना बिल्कुल पसंद नहीं। तुम ऐसा क्यों नहीं करती कि कोई कुकिंग क्लासेस ज्वाइन कर लो? वो इस तरह बोल रहा था जैसे यही मसला हल करने के लिए उसने फ़ोन किया था। मेरे खामोश रहने पर वो दोबारा खुद ही बोलने लगा। वैसे आजकल क्या कर रही हो? एडमिशन क्यों नहीं लिया तुमने? बस थोड़े दिन रेस्ट करने का मूड हो रहा है, लूँगी एडमिशन, मैंने आहिस्तगी से कहा था। अच्छा, कल तुम्हें कहीं जाना तो नहीं है? मेरी बात पर कोई तबसरा किए बगैर उसने पूछा। नहीं, मैंने मुख्तसर कहा। ठीक है, फिर कल तुम रात को तैयार रहना, हम डिनर साथ करेंगे। मेरे ठीक है कहने पर उसने खुदा हाफिज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया था। निकाह के बाद इतने दिनों बाद उसे पता नहीं अचानक क्या सोची थी। मैं हैरत से सोचती वापस किचन में आ गई थी। मामा के इस्तफसार पर मैंने डिनर वाली बात के बारे में उन्हें बता दिया था। हाँ, कल फोर्टीन है ना, इसीलिए वो तुम्हें ले जाना चाह रहा होगा। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। तो मुझे भी एकदम तो मुझे भी एकदम याद आ गया था। ज़िंदगी में पहली बार मैं खुद ही अपनी सालगिरह भूल गई थी। कल मेरी सालगिरह थी और मुझे याद ही नहीं था। निकाह के बाद से मेरी इस बारे में खामोशी को घर वाले मेरी नीम रजामंदी समझ रहे थे, यानी ये कि मैंने हालात से समझौता कर लिया है। और ये बात झूठ भी नहीं थी। मैं वाकई हालात से समझौता करने की पूरी पूरी कोशिश कर रही थी। अगले रोज़ मामा और रुशना की कुछ कहे बगैर खुद ही मैं एहतमाम से तैयार हो गई थी। प्लेन ग्रे ट्राउज़र और घुटनों से ऊंची प्लेन ही शर्ट के साथ प्रिंटेड बड़ा सा दुपट्टा लिया था। ट्राउज़र के पाँचों और फ्रंट ओपन शर्ट के दामन पर एम्ब्रॉयडरी हो रही थी। रुशना ने ऑन को बर्थडे गिफ्ट या वैलेंटाइन डे के हवाले से एक कार्ड ही दे देने के लिए कहा तो मैंने साफ इनकार कर दिया। उसकी खिदमत में गिफ्ट और कार्ड पेश करने लगूंगी तो मुझ में और उसके आगे पीछे फिरने वाली लड़कियों में क्या फ़र्क रह जाएगा।
ये तो ऑन था जिसने दिल पर पत्थर रखकर कबूल किया था। ये तो ऑन था जिसे मैंने दिल पर पत्थर रख कर कबूल किया था। अगर वो मेरा पसंदीदा तरीन शख्स भी होता, मैं तब भी तोहफ़ा या कार्ड देने में कभी पहल ना करती। आठ बजे के करीब वो आ गया था। मैं तैयार बैठी उसका इंतज़ार कर रही थी। मामा पापा से खड़े खड़े सलाम लेकर उसने मुझसे चलने के लिए कहा था। उसके बराबर गाड़ी में बैठी मैं उसके कानों में चुभने वाली मौसीकी बमुश्किल बर्दाश्त कर रही थी। ये हेयर कट सूट कर रहा है तुम पर। वॉल्यूम ज़रा सा कम करते हुए उसने एक नज़र मुझ पर डालकर कहा, थैंक यू. मैंने मतानत से जवाब दिया तो वो एकदम हंस पड़ा। अब कोई तारीफ़ करे तो जवाब में शुक्रिया ही अदा करते हैं। मैंने कौन सी हंसने वाली बात की थी? तुम खुद भी बहुत अच्छी लग रही हो। मैंने उसके लहजे में छुपी शरारत महसूस कर ली थी, इसलिए अब की बार जवाबन थैंक यू नहीं बोली। मैं उसकी तरफ से नज़रें हटाए खिड़की से बाहर देखने में मसरूफ़ थी। लाल किला रेस्टोरेंट में मैंने उसके साथ बैठकर उसके कहने पर अपनी पसंद की दो चीज़ों का ऑर्डर दिया था। उसने अपनी पसंद की चीज़ें मंगवाई थी। शर्माने वरमाने का मुझे कोई शौक़ नहीं, मगर अब वो इस तरह बिल्कुल सामने बैठ इतनी गौर से मेरी तरफ देखे चले जा रहा था तो मेरा नर्वस हो जाना लाजमी था। मैं एक चीज़ तो गाड़ी में ही भूल आया, तुम बैठो, मैं दो मिनट में आता हूँ। वो कुछ याद आ जाने पर उठते हुए बोला तो मैंने सुकून का सांस लिया, वरना इतनी देर से खुद को लापरवाह पोस्ट करते करते कसदन इधर उधर देखते मैं तंग आ चुकी थी। कुछ ही देर में वो वापस आ गया और आते ही उसने एक कार्ड और, और खूबसूरत से रैपिंग पेपर में लिपटा गिफ्ट मेरी तरफ बढ़ाया था। मैंने शुक्रिया के साथ वो दोनों चीज़ें थाम ली थी उसका दिल रखने के लिए। इखलाकन कार्ड खोलकर देखा तो उस पर लिखे अल्फाज। मैंने ताज्जुब से एक नज़र उसे और फिर कार्ड पर लिखे कॉन्ग्रेचुलेशंस ऑन योर ग्रेजुएशन को पढ़ा। तुम्हारे पास होने का गिफ्ट ज़रा ज़्यादा ही लेट हो गया। असल में जब तुम्हारा रिजल्ट आया मैं ज्वेलरी भुगताने में मसरूफ़ था। उससे फारिग हुआ तो मैं उससे फारिग हुआ तो मैंने सोचा देर तो हो ही गई है, अब पास होने का गिफ्ट तुम्हारी सालगिरह के गिफ्ट के साथ ही दूंगा। मेरे कुछ कहे बगैर उसने खुद ही वजाहत कर दी थी। फिर एक और कार्ड मेरी तरफ बढ़ाया तो मैं समझ गई कि वो बर्थडे कार्ड होगा। तुम तो मुझसे अपनी उम्र भी नहीं छुपा सकती, इस बात पर तुम्हें अफसोस तो ज़रूर होता होगा। अब मैं उसे क्या बताती, सारा अफसोस इस उम्र का ही तो था। उसके सामने तफसील से क्या पढ़ने बैठती, सो एक नज़र डालकर वापस लिफाफे में डाल लिया था। हाथ आगे लाओ। पास रखी मखमली डबिया उठाते उसने मुझसे कहा तो मैंने बजाय हाथ आगे करने के जल्दी से दोनों हाथ ही टेबल पर से हटा लिए थे। मुझे अंदाज़ा था कि वो मुझे बर्थडे गिफ्ट देगा, मगर ये कि गिफ्ट में रिंग मिलेगी जो वो पहनाएगा भी खुद, वो भी इतने सारे लोगों के बीच। ऑन तो मुझे दे दो, मैं खुद पहन लूँगी। मैंने एक नज़र उस पर डालकर संजीदगी से कहा तो वो इनकार में सर हिलाते हुए बोला, अपनी इस महीने की तकरीबन सारी तनख्वाह तुम्हारे तोहफ़ों पर खर्च कर दी है। अब अपने पापा जितना अमीर तो हूँ नहीं, गरीब सा बंदा हूँ। अब अगर तुमने इस गरीब का दिल तोड़ दिया तो ये बेचारा तो बस आहें भरता रह जाएगा। मुझे उसकी फजूल ज़िद पर गुस्सा आ रहा था। वो बदस्तूर अंगूठी हाथ में लिए मेरे हाथ बढ़ाने का मुंतज़िर था।
मैंने बादल नुख्वास्ता हाथ आगे कर दिया था। उसने खुशी खुशी मेरा हाथ अपने हाथ में लेकर अंगूठी पहना दी। मैंने फ़ौरन हाथ वापस खींच लिया था। वो शायद उसे मेरी शर्म समझ रहा होगा, जबकि मेरा गुस्से और कोफ्त से बुरा हाल था। ऐसी छिचोरी हरकतें मुझे कभी भी अच्छी नहीं लगती थी। तुम सोच रही होगी कि मैंने तुम्हें वैलेंटाइन डे के हवाले से ना कार्ड दिया, ना फूल और ना ही कोई गिफ्ट। बेफिक्र रहो, फूल गाड़ी में रखे हुए हैं। यहाँ इतना बड़ा गुलदस्ता उठाकर लाना ऑकवर्ड लग रहा था, इसलिए गाड़ी में ही छोड़ दिया। उसकी बात पर मैंने दिल ही दिल में सोचा था कि फूल भी ले ही आते, उन्होंने क्या बिगाड़ा था। तुमने मुझे बर्थडे विश नहीं किया। खामोशी से खाना खाते खाते उसने अचानक शिकवा किया। मैंने फ़ौरन माजरत की थी। मैंने फ़ौरन माजरत की थी और फिर उसे सालगिरह की मुबारकबाद दे दी। वो बड़ी अजीब नज़रों से मेरी तरफ़ देख रहा था। मैं उससे नज़रें चुराए छुरी और कांटे के साथ मसरूफ़ थी। सिर्फ़ happy birthday, happy Valentine's happy Valentine's day नहीं। इसी तरह मुझ पर नज़रें जमाए वो बड़े अजीब से लहजे में बोला था। मैंने बेसाख्ता उसकी तरफ़ देखा। मेरी आँखों में आँखें डालकर वो बड़ी संजीदगी से मुझे देख रहा था। मैं कुछ गड़बड़ा सी गई थी। क्या उसे पता चल गया कि मैं उससे शर्मा नहीं रही हूँ, बल्कि बेजार हो रही हूँ? उसका साथ मुझे खुशी फराहम नहीं कर रहा, बल्कि कोफ्त और झुंझलाहट में मुब्तला कर रहा है। तुम इस रिश्ते पर खुश हो ना माइला? अभी मैं उस उधेड़बुन में ही लगी हुई थी कि उसे वैलेंटाइन डे विश करूँ या ना करूँ कि वो बोल उठा। उसके लहजे में संजीदगी और तशवीश के अलावा कुछ भी नहीं था। यूँ जैसे मेरा जवाब उसके लिए बड़ी अहमियत का हामिल हो। बेअख्तियार फोक मेरे हाथ से छूट गया था। दिल एकदम इतनी तेज़ी से दिल एकदम इतनी तेज़ी से धड़का था। वो मुझसे बराह रास्त ये सवाल पूछ बैठेगा, मैंने सोचा भी ना था। ये सवाल क्यों पूछा तुमने? ज़ाहिर है मैं खुश हूँ, तभी तो यहाँ इस वक्त तुम्हारे साथ बैठी हूँ। खुद को कंपोज करके मैंने बड़े धीमे अंदाज में कहा था। मेरी तरफ़ देखकर ये बात कहो। सर झुकाकर इंसान उस वक्त बात करता है जब वो झूठ बोल रहा हो। वो गुस्से से बोला था, मैं झूठ नहीं बोल रही ऑन। मैंने अपनी बात पर ज़ोर देते हुए एक लम्हे के लिए उसकी तरफ़ देखा। तुम झूठ बोल रही हो, वो चिल्लाया था। ऐसा लग रहा था जैसे वो सख्त गुस्से में है और बड़ी मुश्किल से खुद को कंट्रोल कर रहा था। ये क्या हो रहा है? मैं हरासा हो गई थी। डरते डरते मैंने उसकी तरफ़ देखा तो वो दोनों हाथों से सर थामे बड़े उलझे हुए अंदाज में बैठा था। तुमने इनकार क्यों नहीं किया था? तुम पर किसी ने ज़बरदस्ती तो नहीं की थी? तुम कह सकती थी कि तुम्हें ये रिश्ता कबूल नहीं। उसका लापरवाह और गैर संजीदा अंदाज बिल्कुल गायब हो चुका था। वो बहुत उलझा और मुस्तरब लग रहा था। उसकी संजीदा अंदाज में कही गई इस बात पर मेरी आँखें भर आई थी। तुमने इनकार किया था? बड़े थके हुए अंदाज में उसने मुझसे पूछा।
बेअख्तियार मेरी गर्दन हाँ में हिल गई। मैं अभी शादी वादी के झंझट में नहीं पड़ना चाहती थी। मैंने मामा को मना किया था। ये बात कि मैं उससे शादी नहीं करना चाहती, मैंने छुपाने की कोशिश की थी, मगर उसके तासुरात से लग रहा था कि वो मेरी बात से ज़्यादा मेरे चेहरे पर मौजूद तासुरात को अहमियत दे रहा है। तुमने मुझसे क्यों नहीं कहा? तुम सिर्फ़ एक फ़ोन मुझे कर देती, मैं सब कुछ खुद हैंडल कर लेता। तुम्हारी इस खामोशी ने हम दोनों का कितना बड़ा नुकसान कर दिया है माइला। तुमने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। वो मुझसे नज़रें हटाकर बड़ी आहिस्तगी से बोला। मैं कुछ भी नहीं बोल पा रही थी, बल्कि अब मेरे बोलने के लिए कुछ बचा ही ना था। मेरी आंखों से गिरने वाले आंसुओं से कतई नज़र वो जाने के लिए उठ गया। ड्राइविंग सीट पर बैठा वो मेरे बैठने का इंतज़ार कर रहा था। विंड स्क्रीन पर नज़रें जमाए मुझसे कतअन ला ताल्लुक। मेरे बैठते ही उसने गाड़ी बड़े उसने गाड़ी बड़े तूफ़ानी अंदाज में स्टार्ट कर दी। इंतहाई तेज़ रफ्तारी से ड्राइव करते हुए उसने बहुत जल्दी मुझे घर पहुंचा दिया था। गाड़ी से उतरते हुए मेरी नज़र पिछली सीट पर पड़े सुर्ख गुलाबों से महकते बुके पर पड़ी। उस पर लगे हुए कार्ड पर पता नहीं मेरे लिए क्या लिखा गया था। मैं उससे कुछ भी नहीं कह पाई थी। खुदा हाफिज तक मेरे मुंह से नहीं निकल सका था। वो आशिक नहीं, शौहर था। चाहे मैंने उसे खुशी से कबूल किया था या नाखुशी से, मुझे रोना आ रहा था, बेतहाशा रोना। दिल चाह रहा था यहीं खड़े खड़े फूट फूट कर रोना शुरू कर दूं। सब कुछ कितना गलत हो गया था, ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए था।
तो listeners, this was the end of the ye khawab to Serab hai second last episode. इंशाल्लाह जल्द मिलते हैं last episode के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।